Hello guys, कैसे हो आप सभी लोग, welcome back to another video. तो अपनी वीडियो किस टाइप ना गाइस, कितनी अमेजिंग एडिटिंग। तो इस तरह की एडिटिंग आप भी बड़ी आसानी से कर सकते हो, बस आपको इस वीडियो को बिना स्किप करे पूरा देखना है। और गाइस मोटिवेट करने के लिए एक लाइक और एक प्यारा सा कमेंट जरूर से करना है। और जो भी चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लेना ऐसे ही अमेजिंग एंड इंटरेस्टिंग वीडियोस पाने के लिए। तो चलो गाइस बिना टाइम वेस्ट करे अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपनी वीडियो को रिकॉर्ड कैसे करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो इस वीडियो में आपको जो भी मटेरियल चाहिए, लाइक अगर आप मेरी इस क्लिप को यूज़ करके एडिटिंग सीखना चाहते हो तो सारा का सारा मटेरियल आपको मेरी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वीडियो की, वहाँ से आप इजीली डाउनलोड कर सकते हो। जैसे कि बुलेट का जो ग्रीन स्क्रीन है, सॉन्ग हो गया, ये जो क्लिप्स मैंने यूज़ करी ये वाली ले सकते हो, ठीक है। तो ये आप इजीली डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो। अगर आप खुद से रिकॉर्ड करना चाहते हो तो कैसे कर सकते हो वो मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले आपको कस्टम मैप के अंदर आ जाना है, जो कि अभी काफ़ी सारे मैप कोड अवेलेबल है। तो आप किसी भी मैप में आ जाना है जिसमें बस इनविजिबल आप हो सको वो ऑप्शन होना चाहिए। अगर आपको मैप कोड भी चाहिए तो मेरे व्हाट्सअप चैनल को आपको ज्वाइन कर लेना है, वहाँ पे मैंने दे रखा है, पासवर्ड भी आपको देखने को मिल जाएगा मैप कोड का। तो सिंपली वहाँ से कॉपी पेस्ट करके आप गेम के अंदर इंटर हो सकते हो। उसके बाद आपको क्या करना है, कुछ इस तरीके से आपको जो अच्छा लगे, जिस तरह से भी आप रिकॉर्ड करना चाहो, जिस भी लोकेशन पे आप रिकॉर्ड करना चाहो उस लोकेशन पे चले जाना है। आपको अपने दोस्त के साथ आना है और थोड़ी डिस्टेंस को मेंटेन करना है। मतलब कि आप AWM चलाओगे तो आपको अपने दोस्त को थोड़ा दूर रखना, ठीक है। जैसे कि मैंने इस वीडियो में रखा है, आप यहाँ पर देख सकते हो उस पेड़ के पास मेरा जो एनिमी है वो खड़ा है। तो सबसे पहले अपन क्या करेंगे कि यहाँ पे कुछ अपने को कर लेना इस तरह से दौड़ के, गन हाथ में लेके, ठीक है, जो भी आप करना चाहो। और जहाँ पे अपना एनिमी खड़ा है उसकी तरफ आपको स्कोप को ओपन करना है। आपको पता होगा कि आपके एनिमी कहाँ पे खड़ा है, ठीक है। तो स्कोप को ओपन करना है, आप चाहो तो फायर भी कर सकते हो ओम से, ठीक है। तो इस तरह से रिकॉर्ड कर लेना है। फिर आपको क्या करना है कि इनविजिबल होना है। इनविजिबल होने के बाद यहीं से इनविजिबल होना है, ठीक है, कुछ ज़्यादा आगे पीछे मत जाना। और आपको क्या करना है, इनविजिबल होके इस तरह से रनिंग करना है सामने की तरफ, क्योंकि अपना जो गोली वाला ग्रीन स्क्रीन है, ठीक है, स्लो मोशन वाला, तो उसमें 3-4 एंगल से अपने को शूट लेना है अपने उसके अकॉर्डिंग वीडियो को, ठीक है, क्योंकि वो ग्रीन स्क्रीन है तो अपन इसमें वीडियो को उसके अकॉर्डिंग शूट करेंगे, जिससे कि बाद में अपन उस बुलेट को इसमें ऐड करें ना तो वो रियलिस्टिक लगे, ठीक है। तो पहले अपनी बुलेट सीधी सीधी जा रही है तो अपन सीधे सीधे रनिंग करेंगे थोड़ी देर, मतलब ज़्यादा रनिंग नहीं करना आपको, 3 से 4 सेकेंड रनिंग करना है। फिर आपको आंख वाले बटन से लेफ्ट देखना है, 10 सेकेंड की रिकॉर्ड कर लेना है। फिर आपको राइट साइड देखना है, 10 सेकेंड की कर लेना है। तो अलग अलग करके आप ये क्लिप को रिकॉर्ड कर लेना। फिर आपको क्या करना है, लास्ट क्लिप और रिकॉर्ड करनी है जहाँ पे आपका एनिमी खड़ा है।
उससे जस्ट थोड़ा सा दूर आपको खड़ा होना है और फिर वहाँ से रनिंग करके आपको अपने एनिमी के पास जाके रुक जाना है। बिल्कुल पास नहीं जाना है, थोड़ा सा डिस्टेंस मेंटेन करना है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो वीडियो में इस तरह से। और डायरेक्ट आपको रुकना है थोड़ी देर और इस तरह से फायर करना है। फायर आपको लेफ्ट वाले बटन से करना है, राइट वाले बटन से करोगे तो आपका स्कोप ओपन होगा और अपने को स्कोप ओपन नहीं करना है। पहले स्कोप ओपन करके आप एम सेट कर लो हेड पे और उसके बाद आपको लेफ्ट वाले बटन से फायर करना है, जिससे कि स्कोप ओपन नहीं होगा और स्मूथली किल की वीडियो रिकॉर्डिंग आपको मिल जाएगी। और इसी तरह से आपको हर एक एंगल से वीडियो को रिकॉर्ड कर लेना है, जिस भी तरह से एंगल आप लेना चाहो, क्योंकि मैंने भी 3-4 एंगल से वीडियो को रिकॉर्ड कर रखा है, आपने देखा ही होगा शॉर्ट वीडियो में। तो इस तरह से आपको अलग अलग एंगल से रिकॉर्ड कर लेना है, वो पूरा आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरह से कैसे एंगल से आप शूट करते हो, ठीक है, किल का वीडियो। तो इस तरीके से आपको वीडियो को रिकॉर्ड करना है। I hope कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी कोई दिक्कत आती है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, वहाँ पे फॉलो कर लेना। तो इंस्टाग्राम अकाउंट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ओके गाइस, तो कुछ इस तरीके से अपनी जो रिकॉर्डिंग है वो फाइनली कंप्लीट हो जाती है। अब आ जाना है आपको कैपकट के अंदर, अब है अपना एडिटिंग का काम, ठीक है। तो एडिटिंग आपको कैसे करना है, सबसे पहले आपको न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको अपनी वीडियो को इंपोर्ट कर लेना है जो भी आपने रिकॉर्ड करी है। तो यहाँ पे मैं इस वीडियो को इंपोर्ट कर लेता हूँ। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है, रेशो आपको सिलेक्ट करना है 1:1। आप जो भी करना चाहो शॉर्ट का, आप 9:16 भी ले सकते हो, बट मैं 1:1 ही रखता हूँ, ठीक है, मेरी शॉर्ट वीडियो का। तो इस तरह से आपको जूम कर लेना है, ठीक है, फुल स्क्रीन तक जहाँ तक होता है, और राइट पे आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ से आपको अपनी क्लिप को एडजस्ट करना है। सबसे पहले आपका जो ये सीन है कि कौन सा आपको ज़्यादा बेटर लग रहा है वो आपको रखना है, ठीक है। तो मेरा ये मुझे यहाँ पे सही लग रहा है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ से स्प्लिट करूँगा और आगे का जो पार्ट है इसे मैं कर देता हूँ डिलीट, क्योंकि ज़्यादा नहीं रखना है, अपने को अपने सॉन्ग के अकॉर्डिंग चलना है। तो अभी फिलहाल अपने सॉन्ग को अपन बाद में ऐड करेंगे, उसके बाद अपन क्लिप को सॉन्ग के अकॉर्डिंग एडजस्ट करेंगे। पहले अपन बुलेट के अकॉर्डिंग अपनी क्लिप को एडजस्ट कर लेते हैं, ठीक है। मतलब कि कैसे अपनी बुलेट जा रही, लेफ्ट राइट सीन जो भी अपने को दिखाना है वो अपन सेट करेंगे। तो यहाँ पे ये क्लिप कितना रखना है मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे इस तरह से मैं रनिंग कर रहा हूँ। अब स्कोप ओपन हुआ, स्कोप का जो सीन है वो अपने को ज़रा सा रखना है, मतलब 0. सेकंड या इतना ही रखना है, मतलब 1-2 सेकंड का नहीं रखना है। तो अपन इसको थोड़ा सा लेंगे, बस लगना चाहिए कि अपना स्कोप ओपन हुआ है, ठीक है। तो अपना स्कोप इस तरह से ओपन होगा। तो मुझे क्या करना है कि यहाँ पे मैं स्प्लिट लगा दूंगा और जैसे मैंने गन हाथ में ली इस तरह से रनिंग करके, और मुझे यहाँ से फायर करवाना है तो मैं इसको यहाँ से भी ट्रिम कर देता हूँ, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे डायरेक्ट अपना स्कोप का सीन आ जाएगा। इसको मुझे ज़्यादा नहीं रखना है। तो जैसे ही अपना एनिमी पे लॉक होता है, यहाँ पे मैं स्प्लिट लगा दूंगा क्योंकि ये अपना एम का निकल गया। अब अपन इसको बाद में स्लो मोशन या फास्ट मोशन डालना है तो इसके ऊपर अपन डाल सकते हैं, ठीक है। अभी अपने को एक क्लिप चाहिए थी जो अपने को मिल चुकी। तो अब क्या करना है दोस्तों कि जैसे अपना स्कोप ओपन होता है डायरेक्ट अपनी बुलेट निकलती है। तो अपनों ने जो इनविजिबल होकर वीडियो शूट करी थी उस क्लिप पर आएंगे अपन, ठीक है। तो आगे स्क्रॉल करना है, तो वो क्लिप कहाँ पे मैंने एक से ज़्यादा शॉट ले रखे ताकि जो भी आपको अच्छा लगे वो आप रख सकते हो। तो बिल्कुल स्टेबल कहाँ पे आ रहा है, देखो मैं यहाँ से रनिंग कर रहा हूँ, ठीक है।
तो यहाँ पे स्प्लिट लगाऊंगा, जो बीच का पार्ट है इसे कर दूंगा मैं डिलीट, क्योंकि स्कोप के बाद डायरेक्ट अपनी बुलेट का सीन आना चाहिए अपना। ये देख सकते हो कुछ इस तरीके से, ठीक है। अब मैं यहाँ से बुलेट की जो ग्रीन स्क्रीन है वो ऐड कर लेता हूँ, क्योंकि उसके बाद ही अपन क्लिप को उसके अकॉर्डिंग एडजस्ट करेंगे, बुलेट के अकॉर्डिंग, कि कहाँ से अपने को लेफ्ट वाला सीन रखना है, कहाँ से राइट वाला सीन रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे ओवरले पे क्लिक करके आपको अपना बुलेट वाला जो सीन है ग्रीन स्क्रीन का उसे अपन ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो बुलेट का जो ग्रीन स्क्रीन है वो कुछ इस तरीके का है। तो सबसे पहले इसका ग्रीन स्क्रीन अपन रिमूव करेंगे। तो यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है, कटआउट पे क्लिक करके क्रोमा की पे जाना है, कलर ग्रीन सेलेक्ट करके इंटेंसिटी को 100 कर देना है। देख सकते हो ग्रीन स्क्रीन हट चुकी है। राइट पे आपको क्लिक करना है। अब इसकी साइज आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो, बुलेट की साइज आप कितनी रखना चाहो वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा। तो मैं इसकी साइज इतनी ही रखूंगा, ठीक है। अब देखो जैसे ही मेरा स्कोप ओपन हुआ और ये फायर हुआ, ठीक है, कुछ इस तरीके से अपन थोड़ा सा आगे की तरफ ड्रैग कर देंगे, क्योंकि जैसे अपना स्कोप ओपन हुआ और इस तरीके से गोली अपनी फायर हो जाएगी। अब देखो यहाँ से अपना बुलेट का जो सीन है वो चेंज हो गया, मतलब कि एंगल चेंज हो गया, ये देख सकते हो कुछ इस पोजीशन पे। इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ और ये जो वॉइस आ रही है मैं इसको हटा देता हूँ पैरों की, ठीक है। वॉल्यूम में जाके इसको मैं ज़ीरो कर देता हूँ। अब देखो यहाँ पे अपना सीन चेंज हुआ बुलेट का। तो यहाँ पे मैं एक स्प्लिट लगाऊंगा, आपको बिल्कुल बारीकी से देखना है कि कहाँ पे सीन चेंज हो रहा है। तो यहाँ पे सीन चेंज हुआ। अब मैं यहाँ पे एक स्प्लिट लगाऊंगा। अब आपको आगे की तरफ जाना है और देखना है कि आपका लेफ्ट वाला सीन कहाँ पे आ रहा है। यहाँ पे आ रहा है, देख सकते हो ये अपन जा रहे हैं लेफ्ट साइड, ठीक है, क्योंकि बिल्कुल छोटी छोटी क्लिप अपने को रखना है। यहाँ पे स्प्लिट करना है और बीच वाला जो पार्ट है इसे कर देना है आपको डिलीट। अब देखना, ये देखो, ठीक है। अब अपना सीन वापस चेंज हुआ, ये देख सकते हो वापस चेंज हुआ। यहाँ पे अपन स्प्लिट लगाएंगे। अब देखते हैं आगे का सीन कहाँ पे आ रहा है। ये अपनों ने रिकॉर्ड किया था, तो यहाँ पे स्प्लिट करके मैं बीच का पार्ट कर देता हूँ डिलीट। तो अब देखना ये फिर से चेंज हुआ, फिर से चेंज हुआ, तो 4 बार चेंज होता है, लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट, ठीक है। तो इसी तरह से आपको 2 बार और सेट कर देना है। तो यहाँ पे देखो आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा, ये देखो, ठीक है। अब देखो बुलेट अपनी वापस फ्रंट में जा रही है, सीन चेंज हुआ और बिल्कुल सामने से जा रही है, देख सकते हो। तो यहाँ पे स्प्लिट लगा देंगे। तो बुलेट के इस वाले सीन में अपने को ये वाली क्लिप को ऐड करना है, जिसमें आप एनिमी के पास जाके खड़े हुए हो कुछ इस तरीके से, ये वाला सीन, मतलब ये वाला सीन देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे अपन स्प्लिट करेंगे, बीच के पार्ट को कर देंगे डिलीट। और अब देखना, ये देखो कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा और इसको छोटा कर देता हूँ क्योंकि ज़्यादा लंबा हो रहा है, ये देखो, ठीक है, और छोटा कर देता हूँ।
क्योंकि जितना ज़्यादा छोटा होगा, जितनी ज़्यादा स्पीड होगी उतना अच्छा लगेगा, ठीक है। तो कुछ इतना पास जाऊंगा मैं और यहाँ पे कर दूंगा स्प्लिट, और इस क्लिप की स्पीड थोड़ी सी मैं बढ़ा दूंगा, नॉर्मल में जाऊंगा और यहाँ पे 1.2, 1.3 या फिर 2x तक आप जा सकते हो, ठीक है। जितनी करना हो उतनी कर सकते हो, क्योंकि अपने को बुलेट को फॉलो करना है, बुलेट की जो स्पीड है उसे अपने को फॉलो करना है। अब देखो यहाँ पे जैसे बुलेट जा रही है सर पे और अपना किल होना चाहिए, तो अपनी किल वाली क्लिप कहाँ है, यहाँ पे मैंने 2-3 शॉट ले रखे हैं, तो जो भी मुझे अच्छा लगेगा मैं वो ले लूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे अपना ये फायर हो रहा है, तो यहाँ पे देख सकते हो ये वाली क्लिप मुझे अच्छी लग रही है, स्प्लिट करूँगा और जो बीच का पार्ट है उसे कर दूंगा मैं डिलीट। ओके, अब मैं आपको बताऊँ प्ले करके, तो ये देखो कुछ इस तरीके से लगेगा, ठीक है। और जो बुलेट का जो साउंड आ रहा है AWM का, इसे अपन कर देंगे म्यूट, मतलब कि 0 कर देना है इसका वॉल्यूम, और राइट पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। कुछ इस तरीके से ये देखो। तो इस क्लिप को मैं थोड़ा सा और छोटा कर देता हूँ, ठीक है, क्योंकि अपनी बुलेट लगनी चाहिए, ऐसा लगना चाहिए अपने को, ठीक है। जैसे अपनी बुलेट लगी और फुल स्लो मोशन यहाँ पे होना चाहिए, तो यहाँ पे मैं कर दूंगा स्प्लिट, ठीक है, और इस क्लिप को कर दूंगा मैं फुल स्लो। यहाँ पे आपको स्पीड पे क्लिक करना है, नॉर्मल पे जाके फुल स्लो कर देना है 0.1x तक, और राइट पे आपको क्लिक कर देना है। अब आपको इस क्लिप को बस थोड़ा सा रखना है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो किल हो रहा है उसका एंगल अपने को चेंज करना है। तो जितने भी एंगल से आपने लिए हैं उन सभी एंगल को आपको दिखाना है, ठीक है। तो फर्स्ट एंगल में मेरा एनिमी किल होके कुछ इतना डाउन होता है, और यहाँ पे मैं कर देता हूँ स्प्लिट और इसे कर देता हूँ मैं डिलीट। अब जो अपनों ने अलग अलग एंगल से शूट करे थे उन वीडियोस को यहाँ पे ऐड करना है, तो एक एक करके आपको ऐड कर लेना है। अगर अलग अलग आपने लिए हो तो, अगर एक ही में लिए तो उसको एडजस्ट करना है, ठीक है। तो मैं अपनी क्लिप को ऐड करता हूँ, क्योंकि मैंने एक ही में लिए हैं सारे एंगल के शॉट, तो मैं ऐड कर देता हूँ। यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ से आप अपनी वीडियो को ऐड कर सकते हो, तो मैं ऐड कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो एक एंगल मेरा ये रहा, तो मेरी वीडियो आगे से काफ़ी बड़ी है वैसे, तो मुझे ये वाला शॉट ऐड करना है, तो स्प्लिट करके मैं बीच का पार्ट कर दूंगा डिलीट। जो पार्ट मुझे चाहिए मैं वही रखूँगा, ठीक है। ट्रिम एंड स्प्लिट आपको करना आता होगा वैसे अच्छे से, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अपना जो एनिमी किल होके डाउन हो रहा है, मतलब नीचे गिर रहा है, उसकी पोजीशन आपको देखना है कि किस पोजीशन में वो क्लिप चेंज हो रही है अपनी। तो देखो इसका लास्ट पॉइंट आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का है, इस पोजीशन में है, तो अपन इस वाली क्लिप में भी इसकी पोजीशन कुछ इस तरीके से ही रखेंगे, ठीक है। जैसे इतना सामने से आपको इतना दिखा गिरता हुआ, तो इसको भी अपन इतना ही रखेंगे, आगे से इस तरह से ड्रैग कर देना है आपको। और अब मैं आपको प्ले करके बताऊं, ये देखो, ठीक है। और इस वाली क्लिप को भी आपको फुल स्लो कर देना है, फुल अपने को स्लो मोशन चाहिए, नॉर्मल पे क्लिक करके 0.1x तक राइट पे आपको क्लिक कर देना है और इसका जो भी वॉल्यूम है आपको 0 कर देना है, मतलब किसी भी क्लिप के अंदर आपको वॉल्यूम को नहीं रखना है। अब मैं आपको प्ले करके बताऊं, ये देख सकते हो। फिर से आपको एंगल चेंज करना है तो इसकी पोजीशन को आपको ध्यान में रखना है कि इस पोजीशन पे अपने को एंगल चेंज करना है, तो वो आपको ध्यान में रखना है, ठीक है।
तो जैसे यहाँ पे मुझे एंगल चेंज करना है इतना गिरने के बाद, तो स्प्लिट लगाऊंगा और ये जो पार्ट है कर दूंगा डिलीट, और जो दूसरा एंगल की क्लिप है उसे मैं ऐड कर दूंगा। तो दोस्तों इसी तरह से मैं 2-3 एंगल की और क्लिप को ऐड कर देता हूँ जो कि मैंने करी है। बस आपको जो अपना एनिमी गिर रहा है नीचे किल होके उसकी पोजीशन को अच्छे से मैच करना है हर एक एंगल में। मतलब कि इस पोजीशन में अपना एनिमी इतना गिरा है तो नेक्स्ट एंगल में भी यहीं से गिरना चाहिए, और फिर एंगल चेंज हुआ तो वहाँ से गिरना चाहिए, ठीक है। पोजीशन आपको अच्छे से मैच करोगे तो अपनी वीडियो जो है वो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ लगेगी। तो मैं फटाफट से 2 एंगल को और ऐड कर देता हूँ। और दोस्तों अब आपको अपने सॉन्ग को भी ऐड कर लेना है क्योंकि अब ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि अपनी जो नॉर्मल क्लिप एडजस्टमेंट था वो अपनों ने कर लिया। अब अपन सॉन्ग को ऐड करके फिर से एडजस्ट करेंगे। अगर थोड़ा सा आगे पीछे होगा तो अपन आगे से ट्रिम स्प्लिट कर देंगे, या किसी वीडियो की स्पीड कम ज़्यादा करनी होगी तो अपन कर लेंगे। इस तरह से अपने को सॉन्ग को एडजस्ट करना है। तो फटाफट से मैं 2-3 एंगल और ऐड कर देता हूँ और अपने सॉन्ग को भी ऐड कर देता हूँ। ओके दोस्तों, तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने सॉन्ग को ऐड कर दिया है और यहाँ पे मैंने बीट भी मार्क कर दी किस तरीके से अपने को सॉन्ग को एडजस्ट करना है। और दोस्तों मैं आपको एंगल दिखा देता हूँ कि मैंने किस तरीके से एंगल को सेट किया है, मतलब कि किस तरीके से ऐड किया है। ये देख सकते हो मैंने 2-3 एंगल कुछ इस तरीके से ऐड किया है। लास्ट एंगल में जो आपकी क्लिप है इसे आपको स्पीड में रखना है क्योंकि अपना एनिमी ज़मीन पे गिर रहा है, तो इसको स्पीड में रहने देना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको जो भी इमोट वगैरह दिखाना है ये भी क्लिप आपको रिकॉर्ड कर लेना है, मैंने बताया नहीं है बट अभी बता देता हूँ, ठीक है। कुछ इस तरीके से रिकॉर्ड कर लेना है बस, ये तो नॉर्मल क्लिप है, और इसको स्लो कर देना है। अब देखो ये जो स्कोप है अपना ओपन इस बीट पर होना चाहिए, ये जो बीट आपको दिख रही है इस बीट पर ओपन होना चाहिए। इस तरह से आपको पहले बीट मार्क कर लेना है, ठीक है। बट अपना पहले ओपन हो रहा है तो अपन क्या करेंगे, ये जो जंप कर रहा है यहाँ से इस क्लिप को कर देंगे स्लो, जो कि अभी स्पीड में है। तो स्प्लिट करूँगा मैं, और कितना स्लो करना है इतना मैं इसको स्लो कर दूंगा। नीचे जंप कर रहा है वापस स्प्लिट करूँगा और यहाँ पे इसकी जो स्पीड है मैं कर दूंगा स्लो 0.54, जितना आप करना चाहो, ठीक है। मतलब यहाँ तक आ जाना चाहिए। तो देख सकते हो यहाँ तक आ चुका है, ये देख सकते हो जैसे ही फायर हुआ और अपनी बुलेट भी यहाँ से निकल कर चली गई कुछ इस तरीके से। अब देखो यहाँ पे एंगल भी अच्छे से चेंज हो रहा है, ये देख सकते हो, ठीक है। बिल्कुल परफेक्ट तरीके से आपको एडिटिंग करना है तभी परफेक्ट तरीके से हो पाएगा, मतलब बिल्कुल बारीकी से। ओके, तो ये तो हो गई दोस्तों क्लिप एडजस्टमेंट परफेक्ट तरीके से। अब इसके ऊपर कलर ग्रेडिंग करना है, इफेक्ट्स वगैरह अप्लाई करना है, तो वो आपको ऐड करना है। अब तो कौन कौन से इफेक्ट आपको ऐड करना है, कहाँ से ऐड करना है, मैं डायरेक्ट ऐड करके आपको बता देता हूँ जिससे कि आप अच्छी तरीके से समझ पाओगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने इफेक्ट्स को ऐड कर दिया, कलर ग्रेडिंग भी कर दी। मैं सारी चीज़ें अब आपको समझा देता हूँ जिससे कि आप आसानी से समझ पाओगे। तो सबसे पहले मैं इफेक्ट बता देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने दो इफेक्ट को ऐड कर रखा है। एक तो लुमिनेंस, जो आप हल्का सा ग्लो देख पा रहे होंगे ब्लू टोन में, वो मैंने इससे ऐड करा है। और जो शार्पन एजेस है, मतलब कि अपनी वीडियो को 4K quality देने के लिए मैंने शार्पन एजेस का इफेक्ट ऐड किया है। तो इन दोनों इफेक्ट को आपको लास्ट तक अप्लाई करना है। और यहाँ पे अपनी जो बुलेट जैसे ही फायर होती है दोस्तों, ठीक है। जैसे अपनी बुलेट फायर हो रही है और यहाँ पे मैंने एक इफेक्ट को डाल रखा है फास्ट जूम का, जिससे कि अपना स्कोप इस तरीके से जूम होगा। आप यहाँ पर देख सकते हो जूम होके अपनी बुलेट निकलेगी अपनी गन में से। तो कुछ इस तरीके से आपको इफेक्ट देखने को मिलता है, जो कि मैंने डाल रखा है क्रोमा ब्लर, ठीक है। इसकी सेटिंग में बता देता हूँ, ब्लर आपको 50 रखना है, जो लेटरल क्रोमेटिक एब्रेशन है इसको भी आपको 50 रखना है, ठीक है। और इसे कहाँ तक रखना है, जहाँ तक अपनी ये बुलेट सिर्फ जा रही है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अपना सीन चेंज हुआ है बुलेट का, आप यहाँ पर देख सकते हो। तो यहाँ पे अपना मोशन ब्लर वाला जो इफेक्ट है वो ऐड होगा। तो मैंने यहाँ पे मोशन ब्लर वाला जो इफेक्ट है वो ऐड कर रखा है चारों क्लिप पे, क्योंकि अपनी बुलेट चारों क्लिप पे जा रही है और वापस अपनी जो बुलेट सीधी जाती है, देख सकते हो एनिमी को लगती है। और यहाँ पे मैंने फिर से क्रोमेटिक ब्लर को ऐड कर दिया है, ठीक है, जिससे कि इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे मैंने एक एनिमेशन भी डाल रखा है, तो मेरा अभी नेट ऑफ है, ठीक है। तो यहाँ पे आप जो भी एनिमेशन डालना चाहो, शेक इफेक्ट का जो भी डालना चाहो, आप अपने अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हो। जैसे यहाँ पे फायर हुआ, ये देख सकते हो मैंने एक इफेक्ट डाल दिया, एनिमेशन डाल दिया इसके अंदर। तो आप एनिमेशन डाल सकते हो जो भी आपको डालना हो। अब यहाँ पे जैसे अपना किल होता है और ट्रांजिस्ट होता है अपना इमोट पे, ट्रांजिशन होता है इमोट पे आता है डायरेक्ट अपन, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एक ट्रांजिशन डाल रखा है, तो ये ट्रांजिशन भी आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हो। और यहाँ पे मैंने हल्का सा शेक का इफेक्ट डाल रखा है और वही ल्यूमिनेंस वाला इफेक्ट मैंने यहाँ पे ऐड कर रखा है, बट यहाँ पे इसकी जो सेटिंग है वो थोड़ी मैंने हाई कर रखी है ग्लो करवाने के लिए। तो लुमिनेंस के एडजस्ट में जाके मैं सेटिंग बता देता हूँ। इंटेंसिटी आप देख सकते हो 80 के अराउंड है, और जो फिल्टर है फुल है, रोटेशन आपको 0 रखना है और राइट पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। और इसे रखना है लास्ट तक, लास्ट तक अप्लाई कर देना है। और जो शेक का इफेक्ट है ये आपको हल्का सा रखना है, ज़्यादा शेक नहीं करवाना है। स्पीड आपको 20 रखना है और जो इंटेंसिटी ये आपको 3, 4, 5 के अराउंड ही रखना है, ज़्यादा नहीं रखना है, जिससे कि आपको हल्का सा शेक इफेक्ट देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लगता है। ओके, और दोस्तों यहाँ पे कलर ग्रेडिंग के लिए मैंने अलग से एडजस्टमेंट लेयर को ऐड कर रखा है, तो यहाँ पे एडजस्ट में जाना है, ठीक है, और लेयर आपको मिल जाएगी। इसकी सेटिंग मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले जो ब्राइटनेस है वो आप देख सकते हो हल्का सा बढ़ा रखा है, कॉन्ट्रास्ट को भी मैंने हल्का सा बढ़ा रखा है, 10-20 के अराउंड बढ़ा रखा है। ये कलर ग्रेडिंग आप पूरी अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो, ठीक है। सेचुरेशन को आपको 30 रखना है। एक्सपोजर आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो, अगर आप अपनी वीडियो में लाइट को ज़्यादा रखना चाहते हो या बढ़ाना चाहते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा। शार्पनेस आपको फुल रखना है। और जो HSL है इसमें आपको थोड़े से कलर एडजस्टमेंट करने हैं कि आपको कौन सा कलर नहीं चाहिए, कौन सा ज़्यादा हाईलाइट करना है, ये पूरा आपके ऊपर डिपेंड करेगा। तो मुझे ग्रीन कलर नहीं चाहिए था तो मैंने ग्रीन कलर को बिल्कुल हटा दिया, हुई सेचुरेशन 0 कर रखा है। येलो कलर का भी सेचुरेशन 0 कर रखा है और ऑरेंज कलर का हल्का सा मैनेज कर रखा है। तो आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो इन चीज़ों को, ठीक है। टेम्परेचर को मैंने थोड़ा सा डाउन कर रखा है, वार्म मुझे ज़्यादा पसंद नहीं है तो मैं रखता भी नहीं हूँ, तो मैं टेम्परेचर को थोड़ा सा हमेशा लो ही रखता हूँ, ठीक है। और जो शेडो है इसे आपको 0 कर देना है, जिससे कि आपको डार्कनेस देखने को मिलेगी, जो कि काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लगती है।
ओके, और बाकी कोई भी सेटिंग वगैरह नहीं करनी ज़्यादा, नॉर्मली कलर ग्रेडिंग है और जो आप करना चाहो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो, ठीक है। तो गाइस कुछ इस तरीके से आपको इस एडिटिंग को कंप्लीट करना है। तो फाइनली यहाँ पे अपनी जो एडिटिंग है वो कंप्लीट हो चुकी है। तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और समझ में भी आया होगा। अगर नहीं आया है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, जो भी दिक्कत आती है मैं आपको बता दूंगा। तो गाइस इस वाली वीडियो में बस इतना सा ही। ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो thank you for watching, मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में।